हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे जो है lesson 11 का आठवीं के मैथ्स lesson 11 जो मैंने स्टार्ट किया है। इसमें हमने लेक्चर नंबर वन में practice set 11.1 को सॉल्व कर लिया था। आज हम उसके आगे का वीडियो लेक्चर नंबर टू में देखेंगे। इसमें आज हम विभाजित स्तंभालेख पढ़ेंगे। तो विभाजित स्तंभालेख क्या होता है, इसके पहले हम लोग माध्य माध्य ज्ञात करना सीखा था और जो कि कैसे होता है इसका जो है लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूँगी, दिया हुआ है नीचे, आप वहाँ पर जाके देख लेंगे। तो आगे देखिए यहाँ पर विभाजित स्तंभालेख क्या आपकी बुक में क्या दिया हुआ है आठवीं के। तो यहाँ पे आठवीं के बुक में विभाजित स्तंभालेख के बारे में दिया हुआ है कि जो हमें जानकारी प्राप्त होती है उसका हम तुलनात्मक क्या करते हैं, विश्लेषण संयुक्त स्तंभालेख की तरह ही करते हैं। इसमें क्या है, दो या दो से अधिक घटकों की जानकारी एक ही स्तंभ में दर्शाई जाती है। और इसके क्या होते हैं, जैसे कि यहाँ पे हमें कुछ बातें ध्यान में रखना होता है, जैसे दिया हुआ है आपको एग्जाम्पल में, नीचे का आप शायद न देख पा रहे हो। यहाँ पे दिया हुआ है कि गांव का नाम है, कुछ गांव के नाम है, जैसे इठलापुर है, धनोड़ी है और कर्माबाद है। ये गांव है जिसमें पुरुष मजदूर कितने हैं, स्त्री मजदूर के हैं, मतलब दो घटकों को दिया हुआ है, पुरुष और स्त्री को, जिसका विभाजन कर दिया है। और टोटल मजदूर, कुल मजदूर कितने हैं वो भी यहाँ पे एक कॉलम बनाया गया है। तो यहाँ पे इस तरीके से हम इसको लिखेंगे, मतलब जो घटक है उसको अलग-अलग लिखेंगे, उसका तुलनात्मक जो है अध्ययन करेंगे और उसके बाद हम इसका उत्तर प्राप्त करेंगे। तो आइए देखते हैं। यहाँ पे हमें आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि ये इस तरह से एक ग्राफ पेपर आता है जिस पे ही ये प्रॉब्लम सॉल्व करना है आपको। तो आपको एक छोटी सी नोटबुक छोटी आती है, मार्केट में मिल जाती है आपको स्टेशनरी शॉप पे, वो आप ख़रीद लेंगे ग्राफ बुक, और उसके बाद उस पर ही हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे ताकि हमारा जो डेटा हो, जो हम बताना चाहते हो, स्पष्ट एकदम सटीक जो है शुद्धता पूर्ण पूर्ण बता सकें। तो यहाँ पे दिया हुआ है कि पुरुष मजदूर इछलापुर में 180 हैं और धनोड़ी में कितने हैं, धनोड़ी में मजदूर पुरुष 80 हैं और कर्माबाद में 100 हैं। इस तरीके से स्त्री मजदूर कितनी हैं, 120 हैं इछलापुर में, धनोड़ी में 40 हैं, कर्माबाद में 60 हैं। तो कुल मजदूर कितने हो गए, इछलापुर में 300 हो गए, धनोड़ी में 120 हो गए और कर्माबाद में 160 हो गए। तो यहाँ पे हमें क्या ध्यान देना है, ये हम उदाहरण बता रहे हैं, इसलिए मैं आपको बुक में ही दिखा देती हूँ कि हमें ये क्या है, विभाजित स्तंभालेख है। तो हमने क्या किया, टोटल कर लिया पुरुषों और महिलाओं मजदूरों की संख्या कर ली, कुल मजदूरों की संख्या कितनी है वो कर लिया। तो चालीस, अस्सी, एक तरह से हमने क्या किया, ये दस दस का कॉलम होता है, एक दस, एक गुणे एक का होता है। तो यहाँ पे हमने क्या किया, एक यहाँ पे चालीस, फिर अस्सी, फिर चालीस चालीस का अंतर दिया है, चालीस, अस्सी, फिर क्या एक सौ बीस, एक सौ साठ, दो सौ, दो सौ चालीस, दो सौ अस्सी और तीन सौ बीस तक गए हैं। जोड़ने के बाद हमारा अधिकतम तीन सौ आया है, तो हम उससे थोड़ा सा अधिक गए हैं, तीन सौ बीस तक जाएंगे। यहाँ पर इटला कुल मजदूर, इटलापुर में कुल मजदूर कितने हैं, जोड़ने पर तीन सौ आया है। तो यहाँ पर ध्यान देना होगा हमें कि तीन सौ कहाँ तक जाता है। उसके बाद हमें देखिए यहाँ पे इस तरीके से पुरुष मजदूर कितने हैं, टोटल हम कहाँ तक जाएंगे, तीन सौ मजदूर। तो यहाँ दो सौ अस्सी और दो तीन सौ बीस के बीच में तीन सौ कहाँ आता है, तो यहाँ पे क्या हो गया, तीन सौ हो गया। उसके बाद इटलापुर, उसके बाद धनोड़ी गांव में आते हैं। तो यहाँ पे धनोड़ी गांव में डेटा में दिया हुआ है कि टोटल जो है एक सौ बीस मजदूर हैं, पुरुष और महिला मिलाकर। तो यहाँ पे एक सौ बीस जो दिया हुआ है इसी के जस्ट सामने ऐसे निशान मारकर एक ग्राफ बना लेते हैं। अब हमें क्या है, यहाँ पे देखो कलरफुल दिया हुआ है, तो ब्लू रंग से पुरुष है और जो खाली है ब्लैंक है वो महिला मजदूर है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे पुरुषों को, पुरुष कितने हैं, अस्सी हैं, तो अस्सी डेटा में दिया है, तो ये ये रहा अस्सी का मार्क्स। यहाँ पर मार्क्स मारकर इसके नीचे सारे अस्सी जितने हैं टोटल पुरुषों को दू, दूसरे कलर यानी ब्लू कलर से कलर कर दिया है और ये खाली जो बचा हुआ है ये महिला पुरुषों की संख्या है। तो 120 में से 80 चला गया तो ये बचा कितना, 40 है, जो कि डेटा में दिया हुआ है। उसके बाद कर्माबाद वाले गांव में आते हैं। इस गांव में टोटल मजदूरों की संख्या 160 है। यहाँ पे देखिए तो 160 के बराबर ऐसे निशान मार लिया। ये हल किया हुआ उदाहरण है, लेकिन मैं आपको समझा देती हूँ। तो यहाँ पे ऐसे निशान मार दिया। इसके बाद हम क्या करेंगे कि यहाँ पे जो कर्माबाद में पुरुषों की संख्या कितनी है, पुरुषों की संख्या है सौ। तो यहाँ पे अस्सी और एक सौ बीस के बीच में सौ कहाँ पर आता है, यहाँ पर आता है। ये एक सौ बीस है तो ये रहा सौ, एक सौ बीस से बीस कम, तो यहाँ पे निशान मार लिया और इसको कलर कर दिया। ये पुरुषों की संख्या हो गई और बाकी जो बचा वो स्त्रियां हैं। तो यहाँ पे देखिए इस ग्राफ में हम क्या करेंगे, इस तरीके से दो अक्ष दिखाएंगे। एक वाई अक्ष होगा, ये लाइन जो होगी ये एक्स अक्ष होगी। एक्स अक्ष पर गाँव का नाम दिया है, वाई अक्ष पर मजदूरों की संख्या दी है। जब हम पैमाना लिखेंगे वाई अक्ष पर तो वाई अक्ष पर एक सेंटीमीटर बराबर चालीस मजदूर, ये हमें दिखाना रहता है कि एक सेंटीमीटर बराबर हमने क्या किया, चालीस चालीस का गैप दिया हुआ है। अगर एक का रहेगा तो एक एक का गैप देंगे, दो का रहेगा तो दो दो का, दस का रहेगा तो दस दस का, जिस तरीके से हमने लिखा है उस तरीके से हम यहाँ पे ये पैमाना में दिखाएंगे। इसके बाद पुरुषों को हमने ब्लू कलर से रंगा है तो वो दिखाएंगे और स्त्रियों का जो है ब्लैक है तो खाली है तो उस तरीके से बॉक्स में करके दिखाएंगे। तो इस तरीके से हमारा जो है ये सॉल्व हो जाता है। तो ये स्तंभ बनाता है। तो हम इसकी प्रश्न संग्रह में आते हैं। तो प्रश्न संग्रह में भी सवाल पूछा गया है, उसको ग्राफ पेपर में सॉल्व करना है आपको। तो यहाँ पे मैं एक दो सवाल सॉल्व कर देती हूँ, बाकी का आपको खुद करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आइए, आपको इसके लिए ग्राफ पेपर लेना बहुत ही ज़रूरी है। तो आइए देखते हैं, मैं थोड़ा पेंट करती हूँ बुक क्योंकि पूरा नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे देखिए दिया हुआ है कि आकृति में प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो आकृति किसकी दी हुई है, एक ग्राफ बनाया हुआ है जिसमें सविता, सरोज, कुछ महिलाओं का नाम दिया हुआ है। कौन से कौन कौन महिलाएं, सरिता, सरोज, वर्षा, मेघा और वैशाली, ठीक है। और ये क्या करती हैं, बचत करती हैं रुपए में। कोई 200 बचाता है, कोई 400, कोई 600, कोई 800, 200। देखिए इसमें 200 का गैप है, तो वाई अक्ष के पैमाने पर एक सेंटीमीटर बराबर कितना है, दो दो सौ रुपये। जो कौन कौन से महीने में गैप हुआ है वो यहाँ पे दो महीना दिखा है, अप्रैल महीने की बचत और मार्च महीने की बचत। तो अप्रैल महीने को ब्लू कलर से रंग दिया है और मार्च महीने को ब्लैक किया है, सफ़ेद एकदम खाली है। अब यहाँ पे देखिए सब देखकर हमें लग रहा है कि दो महिलाओं ने सबसे ज़्यादा ये और ये महिलाएं, हमें देखिए ग्राफ का मतलब ये होता है चीज़ों को देखते ही समझ में आ जाए। आप लोग ये ग्राफ कहाँ देखते होंगे, जब क्रिकेट आता है मैच वैच, तो बीच बीच में कौन कितना रन बनाया है, कौन से मैच में कितना ज़्यादा रन, कब ज़्यादा हुआ कब कम हुआ, तो उसी तरीके से ये भी है। यहाँ पे देखिए छः सौ रुपये सविता ने भी बचाए हैं और वैशाली ने भी अप्रैल महीने में बचाए हैं छः सौ रुपये, क्योंकि अप्रैल महीना ब्लू है। यहाँ पे भी देखिए ब्लू है और दोनों का इक्वल है, तो वैशाली सविता ने बराबर अप्रैल महीने में और छः सौ रुपये बचाए हैं। तो चलिए यहाँ पे प्रश्न दिया है, हमें देखना है और उसका उत्तर देना है। तो पहला प्रश्न क्या है, यहाँ पे दिया है यह आकृति किस प्रकार के स्तंभालेख है, तो ये विभाजित स्तंभालेख है। किस प्रकार का स्तंभालेख है, ये विभाजित है। मैंने ये सॉल्व किया है लास्ट ईयर जब मैं स्कूल में पढ़ा रही थी तो बच्चों को बताते समय इसको हल किया हुआ है। फिर दूसरा प्रश्न है कि अप्रैल महीने में वैशाली की बचत कितनी है, तो अप्रैल महीने में यहाँ पे पहले देखेंगे वैशाली, उसकी बचत कितनी है, स्तंभालेख तक आएंगे 600, तो उसका उत्तर होगा 600 है। उसके बाद सरोज की मार्च तथा अप्रैल महीने में कुल बचत कितनी है, तो सरोज की मार्च और अप्रैल दोनों मिलाकर कितनी हो गई, अप्रैल में 600 है और मार्च में कितना है टोटल 800, तो उसकी अप्रैल और टोटल बचत कितनी हो गई, 800 हो गई, ठीक है। सविता की कुल बचत मेघा की कुल बचत से कितना अधिक है, तो सविता की बचत कितना है, 1000 है, और मेघा की कुल बचत कितना है, साढ़े चार सौ है, अरे सॉरी पाँच सौ है। तो एक हज़ार में से पाँच सौ घटा देंगे तो कितना बचेगा, पाँच सौ, यानी कि सविता की कुल बचत मेघा की कुल बचत से पाँच सौ रुपये अधिक है, ठीक है। लास्ट में आते हैं कि अप्रैल महीने में सबसे कम बचत किसकी है, तो देखिए यहाँ पे सबसे कम ब्लू लाइन किसकी दिख रही है, मेघा की, तो सबसे कम बचत मेघा की है और कितनी है, केवल दो सौ रुपये है, ठीक है। तो यहाँ पे अप्रैल महीने में सबसे कम बचत मेघा की है जो कि दो सौ रुपये है। तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, अपना ये प्रैक्टिस से जो है 11.1 टू का प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। आगे हम देखते हैं कुछ उदाहरण दिए हुए हैं। वीडियो बहुत लंबा हो रहा है इसलिए मैं ये जो दो तीन उदाहरण है वो नेक्स्ट वीडियो में लेक्चर नंबर थ्री में आपको सॉल्व करके बताऊंगी। मेरे पास इस टाइम ग्राफ पेपर नहीं है, कोई कहीं एक आध पेपर पड़ा है उस पर मैं हल करूँगी। वीडियो को लास्ट तक देखिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। मैं आपके लिए तब तक नेक्स्ट वीडियो प्रिपेयर करती हूँ।